And one of the best part जो इस फ़ोन में है वो आप 4K फ्रंट वीडियोस बना सकते हैं। You know I guess last time मैं ऐसा नहीं करूँ कि और फ़ोन्स में है नहीं, लास्ट टाइम मैंने जिस फ़ोन में देखा था वो नोकिया 8 में था। यू नो फर्स्ट टाइम जब आया था उसमें ये फीचर दिया गया था। और सैमसंग बहुत पहले से ही ये फीचर दे रही है। I mean you know like अगर आप गैलेक्सी एस सीरीज़ देखें, नोट सीरीज़ देखें, एस सेवन, एस एट, इन सभी में आप quad H D front videos पहले से बना सकते थे, लेकिन यहाँ पे क्या है कि आप फोर के वीडियोस बना सकते हैं। तो क्वालिटी कैसी है, स्टेबलाइजेशन कैसा है, वो आप चेक कर सकते हैं। एंड रियली गुड है। एंड बाय द वे ये मास्क एज ए ब्लूटूथ इसमें है। अभी तो मैं आपको फ़ोन की देखो माइक दिखा रहा हूँ, क्वालिटी कैसी है, तो इसलिए अभी मैंने कनेक्ट नहीं कर रखा है, इसका रिव्यू आप चेक कर लीजिएगा।
स्लोली स्लोली मुझे इस फ़ोन को you know उठाना पड़ रहा है, यूज़ करना पड़ रहा है। गाइस ये है Samsung Galaxy M31s। मुझे लग रहा है कि फ़ोन सॉर्ट ऑफ डेड होने वाला है और ये ऑलरेडी वेंटिलेटर पे है। uh, हमने you know durability test देखी, फ़ोन परफेक्टली ओके था, flying colours, all things cool. But हुआ क्या कि उसके जस्ट दो दिन बाद ही फ़ोन अपने आप you know display gone, boom, dead, on ही नहीं हो रहा है। आई मीन फ़ोन ऑन हो रहा था लेकिन डिस्प्ले दिख नहीं रहा था। बट अचानक अपने आप ये मैंने इसको उधर पटका, कुछ किया, आई डोंट नो कैसे किया, बस डिस्प्ले वापस आ गया। तो मैं दोबारा इसको स्लोली स्लोली टच करता हूँ, जहाँ रखा वहीं रखा हुआ है। लेकिन उससे पहले मैंने इसको काफ़ी हैवीली यूज़ किया, like you know outdoor photographs की, काफ़ी गेम प्ले किया, कंटिन्यूसली इसे दो से तीन दिन लगातार उसको यूज़ किया। उसके बाद ये कहानी हुई। तो अभी फ़ोन काफ़ी संभाल के रखा है। और आज मैं आपको जस्ट कैजुअल थॉट्स देता हूँ कि मुझे कैसा लगा Galaxy M thirty one S, specially Samsung का फ़ोन है। सो, अब फ़िलहाल मैं इसको आराम से उठाता हूँ, रिव्यू बनाने के बाद डेड हो जाए, आई डोंट केयर, आप लोगों को सही बात पता चल जाएगी। ओके, सो फर्स्ट स्टार्ट करते हैं गाइस डिज़ाइन से। अदर स्मार्टफोन ब्रांड के कंपैरिजन में डिज़ाइन रियली काफ़ी, मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि बहुत ही ब्यूटीफुल होता है, लेकिन फील होता है कि थोड़ी सी इंजीनियरिंग अच्छी लगेगी। लाइक आपको स्लिम फ़ोन मिलेगा, उसी स्लिम फ़ोन में आपको काफ़ी बड़ी बैटरी मिल जाएगी। अदर कंपनीज जो सेम कंपनी का सेंसर यूज़ करती है, वहाँ आपको काफ़ी बड़ा कैमरा बम दिखाई पड़ेगा। आपको टीयर डाउन देख के समझ में आ जाएगा, तो आप पुराने गैलेक्सी फ़ोन का टीयर डाउन देख के आप जान जाएंगे कि क्यों ऐसा होता है, क्योंकि Samsung most of the components खुद ही मैन्युफैक्चर करती है, तो कंप्लीट कंट्रोल होता है डिज़ाइन पे, चिप से लेके सब कुछ जो भी कंट्रोल करती है। ये 203 ग्राम का है, इसमें छः हज़ार मिलियंस की बैटरी जो काफ़ी बड़ी होती है, उसके अकॉर्डिंग you know 200 ग्राम का phone I don't think so कि बहुत हैवी है। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है, सैमसंग ने I guess first time you know इस सीरीज से स्टार्ट किया है, जो रियली कन्वीनियंट होता है। मैं अक्सर uh, दो फ़ोन एक साथ हाथ में कैरी करता हूँ, जैसे मैं तीन फ़ोन लेके चलता हूँ तो एक फ़ोन मेरे पॉकेट में रहता है लाइक आईफोन, और बाकी दो फ़ोन ऐसे रखता हूँ। तो अगर मैं ऐसे फ़ोन को पकड़ता हूँ you know तो अक्सर ऐसा होता है कि फिंगरप्रिंट अपने आप ऑटो एक्टिवेट होने लगता है। अदर फ़ोन से मैंने ऐसा देखा है, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं होता। अगर मैं ऐसे फ़ोन को ऐसे पकड़ा हूँ तो अचानक अपने आप कभी कभी एक्टिवेट होता है। तो ये साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर की एक आप कह सकते हैं साइड इफेक्ट टाइप होती है। मूविंग ऑन, आगे चलते हैं गाइस, जो मुझे सैमसंग के फ़ोन का रियली अच्छा लगता है वो है डिस्प्ले। इसी वजह से मैं खुद अभी भी पुराना ब्रोकन गैलेक्सी नोट यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि डिस्प्ले रियली अच्छा है। और सैमसंग के इस फ़ोन में आपको फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिलता है, जो कि अगेन अंडर ट्वेंटी के में परफेक्टली ओके है। आपको क्वाड एच डी नहीं मिलेगा इस प्राइस सेगमेंट में। और डिस्प्ले काफ़ी बड़ा है और यहाँ पे एक सिंगल में आप जो देख रहे हैं पंच होल कटआउट है सेंटर में, जो last time Galaxy Note series से आई थी नोट टेन से, अभी यहाँ पे आ चुकी है। और डिस्प्ले से मुझे कोई कंप्लेंट नहीं है, रियली बेस्ट डिस्प्ले होते हैं सैमसंग के, सभी मैन्युफैक्चरर्स यूज़ करते हैं। डिस्प्ले ब्राइट है और डिस्प्ले टेस्ट करने का सबसे बेस्ट तरीका होता है कि आप उसको आउटडोर में यूज़ कीजिए। तो मैंने कम्प्लीटली ब्राइट आउटडोर में दोपहर में दो बजे के आसपास यूज़ किया, जब काफ़ी धूप होती है, उस वक्त भी कंटेंट्स रियली ईजिली आप व्यू कर सकते हैं। सो अगर आप डिस्प्ले आपकी प्रायोरिटी है, डिज़ाइन आपकी प्रायोरिटी है, तो Samsung M thirty one S really अच्छा है। आप प्राइस के अकॉर्डिंग हम बाद में बात करेंगे, बट फिलहाल इन दो चीज़ में काफ़ी अच्छा। और साथ ही साथ इस डिस्प्ले में आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मिलता है, जो कि बहुत ही रेयर है इस प्राइस सेगमेंट पे। आई गेस रेडमी का फ़ोन था, रेडमी के ट्वेंटी, जहाँ पे ये फीचर आपको मिलता है और बहुत ही कम मैन्युफैक्चर है, लेकिन सैमसंग का बजट फ़ोन भी आप लेंगे दस हज़ार का, तो वहाँ पर भी ऑलवेज ऑन डिस्प्ले आपको मिलता है। तो ये भी कुछ एक्स्ट्रा फीचर होती है जो आप कस्टमाइज कर सकते हैं काफ़ी अच्छे तरीके से। फिलहाल वो तो सॉफ्टवेयर की चीज़ होगी, लेकिन ये डिस्प्ले में आपको ये फीचर्स मिलता है। थर्ड पॉइंट पे आते हैं, इस फ़ोन का परफॉर्मेंस कैसा है। अब सैमसंग मोस्टली खुद के ही एक्सिनॉस प्रोसेसर यूज़ करती है, और अगर इन ए जनरल देखें, कंपेयर करें अगर हम उसको क्वालकॉम से, स्पेशली जो कि मोस्ट पॉपुलर है मोबाइल चिपसेट में, तो एक्सिनॉस उतना बेटर नहीं होता है, you know. और इसमें गाइस मुझे दो पॉइंट लगते हैं परफॉर्मेंस को लेके। फर्स्ट, अगर आप फ़ोन आज लिए हैं, आप इंस्टेंटली उसको कंपेयर करें तो आपको लगेगा कि फ़ोन थोड़ा सा स्लो है कंपेयर टू क्वालकॉम के राइवल्स के। इस प्राइस सेगमेंट में जिस प्राइस में ये है, आपको latest Snapdragon seven three zero G मिल जाएगा, सेवन ट्वेंटी जी मिल जाएगा, और मीडियाटेक का जी नाइन्टी टी, और इनफैक्ट आपको ऑनर का किरिन एट टेन प्रोसेसर मिल जाएगा नाइन एक्स प्रो में, जो कि सुपर पावरफुल है। बेंचमार्क देख के आपको अंदाज़ा लग ही गया होगा कि एक्सिनॉस नाइन सिक्स डबल वन कहाँ स्टैंड करता है। ओके, लेकिन अगर मैं कंपेयर नहीं करता हूँ, कैजुअली इस डिवाइस को यूज़ करता हूँ, तो मुझे थोड़ा सा स्लो लगता है, बट इतना भी स्लो नहीं है, क्योंकि जो फ़ोन आप लेते हैं वो at least six G B RAM से आती है। ये एम थर्टी वन में नया हुआ है, आई गेस एम थर्टी से ये फोर जी बी आता था, उसके आगे मिनिमम सिक्स आ गया है, तो रैम इनफ है। अ, थोड़ा सा एनिमेशन डिले लगता है क्योंकि यू आई थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड होती है, और बट अगेन मेमोरी मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा है, एप्लीकेशंस मेमोरी में रहते हैं। थोड़ा सा डिले आपको तो लगेगा, ये तो मैं देखता हूँ जब मैं कोई भी फ़ोन यूज़ करता हूँ जिसमें लाइक पोको सेवन थ्री ज़ीरो जी है, Realme six pro seven two G है, या कोई भी फ़ोन यूज़ करता हूँ ऑनर का, थोड़ा सा मुझे लगता है। तो ये अगेन मुझे तब लग रहा है जब मैं अदर ब्रांड्स को साथ में यूज़ करूँ। अगर आप कैजुअल यूज़ कर रहे हैं तो हो सकता है आपको डिफरेंस ना लगे। सो, ये तो रही गाइस परफॉर्मेंस से रिलेटेड बात। आगे चलते हैं, कैमरे की बात करते हैं, कैमरा कैसा है। सो, यहाँ पे 64 मेगापिक्सल का सेंसर है, उसके साथ ही ultra wide and macro and depth sensor है। सो, काफ़ी ब्राइट फ़ोटोज़ आती हैं, काफ़ी कह सकते हैं कलरफुल फ़ोटोज़ आती हैं, काफ़ी ओवर सैचुरेटेड फ़ोटोज़ आती हैं। बट फॉर एग्जांपल मुझे थोड़ी सी यहाँ पे फोकसिंग की प्रॉब्लम लगती है, स्पेशली जब मैं you know rainy season में बाहर जाऊँ और सभी चीज़ें एकदम डस्ट फ्री होती हैं, कलर्स एकदम परफेक्टली ब्राइट हो जाते हैं। आप कोई भी पिक करते हैं ऑरेंज कलर, रेड कलर, तो यहाँ पे ये एकदम परफेक्टली फेल जाता है। और फिर इन द सेंस कि जो कलर आता है वो नेचुरल नहीं आता, वो लाइक कैनवस जॉब या पेंटिंग फील होता है, specially red and orange colour. Otherwise आप थोड़ा सा टाइम लगा के फोटोज़ लेंगे, प्रॉपरली थोड़ा सा एडजस्ट करेंगे ब्राइटनेस और कुछ, तो फोटोज़ आ जाती हैं। बट ऑटो मोड में कुछ कलर्स रियली प्रॉब्लम कर जाते हैं। बहुत ही ब्राइट कलर हैं तो ऑरेंज, रेड स्पेशली, येलो में भी ओके आता है, other colours white and blue ये सभी फाइन आते हैं। और अल्ट्रा वाइड भी अच्छा है इसका, इट डज गुड जॉब. और अदर देन दैट इसमें मैक्रो लेंस दिया गया है, फाइव मेगापिक्सल है, जो कि रियली काफ़ी ज़्यादा है कंपेयर टू अदर। बट मैंने जितनी मैक्रो शॉट लेने की कोशिश की स्पेशली आउटडोर में, जो मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम लगी स्पेशली फोकस को लेके, मुझे उतनी क्लैरिटी नहीं मिली। इंडोर में ओके है आई मीन, लेकिन मैंने कहा और सभी लोग इंडोर में फोटोग्राफ्स नहीं करते होंगे, अगर आप आउटडोर में ले रहे हैं तो एटलीस्ट मुझे तो नहीं मिला, शायद आपको ओके मिल जाए। बट ऐसा भी नहीं है कि कैमरा परफेक्टली आपके लिए वेस्ट है, अच्छा नहीं है। अगर आप लो लाइट में फोटोग्राफ्स लेते हैं तो मैं काफ़ी इंप्रेस हुआ इस बार, रियली ब्राइट फोटोग्राफ्स आ रही हैं, काफ़ी इंप्रूवमेंट दिख रहा है इस सेंसर में। तो विदाउट नाइट मोड भी फोटोज़ मुझे ठीक लगी, मैंने इतना सोचा नहीं था कि इतनी क्लियर फोटो आएगी, लेकिन जैसे ही नाइट मोड यूज़ किया तो फोटोग्राफ्स और ज़्यादा इसमें क्लियर हो गए। सेल्फी भी अच्छी है, इसमें आप अल्ट्रा वाइड सेल्फी ले सकते हैं, नॉर्मल सेल्फी ले सकते हैं। तो मैं कोई आपको दो सेल्फी लेके दिखाता हूँ, आपको अंदाज़ा लग जाएगा। तो शॉर्ट्स आपने देख लिया, सेल्फी भी इसकी ओके है, ब्यूटी मोड मैंने ऑफ कर रखा है। लेकिन गाइस जो देखिए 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 मैंने कहा था ना, ये देखिए फ़ोन अपने आप स्टार्ट हो गया। तो ये <laughs> इसमें वियर्ड सी प्रॉब्लम है, आपके सामने रखा है, ऑन हो जाएगा, मैं आपको दिखाऊंगा। सो फोटोग्राफ्स के लिए मैं कहूँगा ओके है, मे बी इन फ्यूचर में सॉफ्टवेयर अपडेट्स आए तो शायद फिक्स हो जाए। लेकिन एक बहुत ही अच्छी बात है जो मैं आपको पहले दिखा चुका हूँ कि यहाँ पे आप 4K से फ्रंट के वीडियोस बना सकते हैं, जो कि ऑसम है। रियर कैमरे से भी आप 4K videos बना सकते हैं, जो कि अगेन प्लस पॉइंट है। ऑब्वियसली इस प्राइसेस में ये चीज़ मिलेगा। तो ये तो रही गाइज कैमरे को लेके बात। तो मैं आपको बता दूं इस फोन में छः हज़ार मिलीएम्स की बैटरी है और बॉक्स में जो आपको चार्जर मिलता है वो आपका ट्वेंटी फाइव वाट का है, जो कि रियली अच्छा है, स्पेशली सैमसंग के टर्म्स में, क्योंकि सैमसंग इतना देती नहीं है अपने फ़ोन में। और अगर मैं आपको बैटरी का स्टैट्स दिखाऊं तो मैंने इस फ़ोन को अभी तक दो बार ही चार्ज किया है और बैटरी बैकअप इसका रियली एक्सीलेंट है। मैंने इसको you know always battery you know always on display में रखा है। उस टर्म्स में देखा जाए तो एक बार मैंने इसको फुल चार्ज किया तो ये तीन दिन बहुत ही आसानी से चला है। uh, मेरे यूसेज में, जिसमें मैंने गेम भी खेला, परफॉर्मेंस चेक की, सोशल मीडिया काफ़ी यूज़ किया, वीडियो सुने, ब्लूटूथ से कनेक्ट किया, जो लेटेस्ट टी डब्ल्यू एस में चेक कर रहा हूँ वो भी मैंने ट्राई किया, तो सभी कुछ काफ़ी सही लगा मुझे इसमें। तो बैटरी इसकी रियली गुड है, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले और डार्क मोड एमुलेट यूज़ करके आप दो से तीन दिन बहुत ही आसानी से फ़ोन को चला सकते हैं। और सॉफ्टवेयर का टूर मैं आपको करा दूं तो सॉफ्टवेयर गाइस आपने ऑलरेडी देखा है, तो मुझे सैमसंग का सॉफ्टवेयर अच्छा लगने लगा है। अब आपको बता दूं कि जो लेटेस्ट वन प्लस का सॉफ्टवेयर आया ऑक्सीजन ओ एस इलेवन, वो भी सॉर्ट ऑफ सैमसंग की जैसा ही है, design for you know big screens, और आप डार्क मोड लगा सकते हैं, काफ़ी कर सकते हैं, कोई आपको ऐड देखने को नहीं मिलता है और सिंपल है, क्लीन है। आई मीन आप यूज़ करेंगे तो I am sure आप यूज हो जाएंगे, लेकिन आपको वेनिला एंड्रॉइड नहीं मिलेगा, तो आप उसके लिए कोई भी you know side load कर सकते हैं। और ओवरऑल इटसेल्फ ठीक है। आप शायद आपको तीन साल का सॉफ्टवेयर अपडेट मिले, सो जैसा मैं उम्मीद कर रहा हूँ एंड्रॉइड टेन पे बेस्ड है, वन you आई टू पॉइंट वन और जनवरी का सिक्योरिटी पैच है। सो एट लास्ट गाइस, कैसा है ये फ़ोन? और बाय द वे गाइस, ये टोटली अनकट वीडियो है, मैंने स्टार्टिंग से एंड तक कॉन्टिन्यूसली बताया। जनरली ऐसा होता नहीं है, I guess एक दो बार ही ऐसा हुआ है कि मैं अनकट वीडियो बनाया हूँ, तो आप प्लीज़ बताइएगा कैसे लगा। कुछ मैंने सोचा नहीं है, जो मुझे लगा मैंने आपको बता दिया इस बार, तो शायद आपको ठीक लगे। So at the last Samsung का आप ये फ़ोन परचेज करें कि ना करें, सी uh, ये डिपेंड करता है। मैंने भी खुद फील किया कि मैं ब्रांड प्रेफर करता हूँ, क्योंकि एक होता ना कि आप यूज टू हो जाते हैं। मैं सैमसंग के फ़ोन पे यूज टू हो चुका हूँ, मैं पिक्सल यूज टू हो चुका हूँ, आईफोन पे यूज टू हो चुका हूँ। तो आप जो ब्रांड यूज़ करेंगे आप यूज टू हो जाएंगे उसके इकोसिस्टम में, इकोसिस्टम में, ऐप सिस्टम में और सब कुछ उसमें आप कर सकते हैं। तो अगर आप डिज़ाइन आपकी प्रायोरिटी लाइक स्लिम फ़ोन चाहते हैं, बड़ी बैटरी चाहते हैं, जो ऑब्वियसली सैमसंग के इस फ़ोन में मिलती है, बेस्ट डिस्प्ले चाहते हैं तो वो भी आपको उसमें मिलता है, बैटरी रियली ग्रेट चाहते हैं वो भी इसमें मिलता है। ओके, और मैं कहूँगा गाइस प्रोसेसर इसका ओके है। अब क्या करें, सैमसंग दे रही है नाइन सिक्स डबल वन तो I don't know दे रही है, बट इतना भी बैड नहीं है, you know अगर प्राइस आपके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है तो ओके है। कैमरा भी ठीक है, आ, मेरे टेस्ट में तो फ़िलहाल कुछ इश्यूज लगी फोकस में, मे बी फ्यूचर में अपडेट में चीज़ फिक्स हो जाती है। आ, तो ये रहा गाइस गैलेक्सी एम थर्टी वन, थोड़ा सा ओवर प्राइस तो है you know, लेकिन आपको अच्छा खासा इसमें रैम मिल रहा है, एटलीस्ट सिक्स और एट मिल रहा है। तो अगर आप अदर ब्रांड्स में जाते हैं सो जी एस टी हाई को सबके बाद आपको कुछ और फ़ोन मिल जाएंगे, लाइक अगर आप पोको एक्स टू लेते हैं higher variant, Realme six pro है, रियलमी एक्स टू है, और सैमसंग का खुद का है ए फिफ्टी वन है, वो भी बीस बाईस हज़ार बाईस तेईस में मिलता है। तो it's not a bad deal, I mean okay, अगर आप प्राइस के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं तो आप इसको ले सकते हैं। बाकी अदर अल्टरनेटिव्स है, हम उसको कंपेयर करते हैं you know Like which is best smartphones में अंडर फिफ्टीन ट्वेंटी के में, तो वहाँ पे हम कंपेयर करते हैं। फिलहाल गाइस ये रहा uncut Samsung Galaxy M31s का review. As always guys, thank you so much, have a great day. Okay, Samsung Galaxy M31 Gorilla Glass 3.